यस, मेरे छोटे छोटे क्लास फाइव के दोस्तों, चलो मैं आपके लिए प्रैक्टिस बुक का यूनिट टेस्ट वन सॉल्व करता हूँ, क्योंकि अब आपका सेशन स्टार्ट ही होने वाला है और आपको स्टार्ट करने जा रहे हैं हम लोग नाउन से। तो नाउन आप क्लास फोर में भी पढ़े थे, नाउन का मतलब क्या होता है? नेम। ठीक है, सबसे पहले तो आप ये याद रखें कि नाउन का मतलब क्या होता है, नेम। अगर आप ये याद रखेंगे तो आपका आधा काम समझ लो हो गया। लेकिन नाम दो तरह का होता है, एक तो होता है कॉन्क्रीट नाउन और एक तो यहाँ पे लिखा हुआ है देखो एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट क्या है ना, भाववाचक होता है। एब्स्ट्रैक्ट होता है भाववाचक संज्ञा। अभी आप सोचेंगे भाववाचक संज्ञा क्या होता है, ये हिंदी नाम है, मतलब कि कुछ फीलिंग्स है, जैसे लव ये एक फीलिंग्स है, काइंडनेस ये एक फीलिंग्स है, उसका भी नाम होता है। आप बोलेंगे काइंडनेस कहाँ होता है, लेकिन आप फील तो करते हैं कि हाँ काइंडनेस तो होता है। मम्मी पापा मेरे पे दया करते हैं, मुझे खाना खिलाते हैं, मुझसे प्यार करते हैं, तो ये प्यार, लव, दया, काइंडनेस। गांधी जी में क्या था, दया था। मदर टेरेसा भी क्या थी, काइंड थी। हिटलर क्या था, क्रूअल था, उसके पास यानी क्या था, क्रूअल्टी थी। कुछ तो था, लेकिन ऐसा चीज़ था जो दिखता नहीं था, या ऐसा चीज़ हमारे पास है जो दिखता नहीं है लेकिन है, है ना। जैसे ग्रेविटेशन दिखता नहीं है लेकिन है ना, वैसे ही तो उसके भी नाम होते हैं, इसको ध्यान देना, नहीं तो पूरा चैप्टर बेकार हो जाएगा, है ना। ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट नाम। आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे फेवरेट थिंग्स लिखा हुआ है, ठीक है, ये कौन है, इसका नाम देखो यहाँ लिखा हुआ है Roma, Miss Roma sings a song my favourite things. और आप रीडर बुक के चैप्टर वन में इसको आप पढ़े होंगे या आप पढ़ेंगे तो इसका फेवरेट थिंग्स क्या क्या था, rain drops on the roses. सही में जब रोजेज पे रेन ड्रॉप्स गिरे होते तो कितना अच्छा लगता है। विस्कर्स ऑन द किटन्स, है ना, जो मूछ वाला पार्ट होता है बिल्ली का। देखो विंटर, किसी को रेनी सीजन पसंद होता है, किसी को समर होता है, इसको क्या पसंद है, विंटर। फिर स्नोफ्लेक्स, जो बर्फबारी होती है वो उसे पसंद है। देखो ये वाइड रेंज में आ गया, इसको आगे बढ़ाते हैं, सेम पेज यहाँ पे। तो या तो आप इसके आधार पे अपना फेवरेट्स बोल सकते हो, ऐसे भी आपके पास फेवरेट्स तो बहुत कुछ है, जिसमें हो सकता है कि मैगी या चाउमीन भी हो। <laughs> ठीक है, तो write down any five of your favourite things. यहाँ rain drop drop on the roses, यहाँ पे एक मिस्टेक है, ठीक है, रोजेज के जगह यहाँ पे क्या होगा, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, रेड ले लेता हूँ, ब्लू ले लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो rain drop on the roses, ये यहाँ पे आर होना चाहिए था, रोजेज। ठीक है, अब आपके फेवरेट थिंग्स में क्या है, आप बोल सकते हैं कि आइसक्रीम। ठीक है, कोई सीजन में कौन सा है, समर अभी आने वाला है, नहीं भी हो सकता है, रेनी भी हो सकता है, तो रेनी सीजन भी हो सकता है आपका फेवरेट। ठीक है, तो ऐसे आप फेवरेट्स यहाँ लिखना है, इसलिए मैं यहाँ ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा हूँ। सब लोग फेवरेट तो लिख ही सकते हैं और नहीं तो लिखना चाहिए सोच के। अब फेवरेट्स है तो क्यों है यहाँ पे, धीरे धीरे हम आ रहे हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन पे। याद रखना, चैप्टर का नाम हमेशा याद रखना चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं और क्यों पढ़ रहे हैं, ये मन में रखेंगे, यू विल बी टैलेंटेड. तो रोजेज हम क्यों लाइक करते हैं, क्योंकि उसका स्मेल अच्छा है। ठीक है, रोजेज हम क्यों लाइक करते हैं? क्योंकि उसका स्मेल अच्छा है। यहाँ से पेन ले लें फिर। अब देखिए स्मेल के वजह से उसे हम पसंद करते हैं। तो देखो ये भी नाउन है जिसको आप छू सकते हो, ठीक है, जिसको आप छू सकते हो, इसको आप छू नहीं सकते हो, इसको आप नहीं छू सकते, केवल फील कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं इसको? फील, ठीक है, इसको केवल फील कर सकते हैं, छू नहीं सकते, और इसको छू सकते हैं। ये अंतर याद रखना, ठीक है। अब अगर आप यहाँ इसके बाद लिखेंगे कि आप क्या पसंद करते हैं, मान लो यहाँ पर हम लिखते हैं आइसक्रीम, ठीक है, आई सी ई आइस क्रीम। तो क्यों पसंद करते हैं? इसके टेस्ट की वजह से, और क्यों पसंद करेंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या आ गया स्मेल, यहाँ क्या आ गया टेस्ट। ऐसे आप और चीज़ों को लिखेंगे कि, और यहाँ पर रीजन लिखेंगे कि आप उन्हें क्यों पसंद करते हैं, तो आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। सारे को मैंने नहीं भरा है क्योंकि कुछ आप भी करेंगे तभी आप सीखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कुछ एब्स्ट्रैक्ट नाउन दिया हुआ है, जेलसी। तो जेलसी का मतलब क्या होता है, वापस लेते हैं इसको। किसी पड़ोसी के यहाँ बड़ा सा टीवी आ गया तो जिसके यहाँ छोटा सा टीवी है उसको जलन होता है। जेलसी पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी। हैप्पीनेस, स्पीड, लव सब तो नॉन वर्ड है। सरप्राइज, आश्चर्य, हाइट, ऊंचाई, रफनेस, किसी चीज़ को छूते हैं आप रफ लगता है, खुरदरा लगता है, दैट इज़ रफ। तो ये केवल फील होता है। तो उस फीलिंग्स का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी ये क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है सारे, ठीक है। अब यहाँ देखो काइंडनेस भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ऑनेस्टी भी, क्रुएल्टी भी, ब्यूटी भी एंड ह्यूमर भी, ये सारे क्या हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। एग्जाम्पल्स दिया हुआ है यहाँ पे। Mother Teresa is known for kindness. Mother Teresa क्यों जानी जाती है? दयालुपन के लिए। ए जहांगीर की वाइफ क्यों जानी जाती थी? ब्यूटी के लिए। आप देख सकते हैं पिक्चर में ब्यूटीफुल लग रही है। चार्ली चैपलिन का आप कार्टून देखो, है ना, मैंने हाल में एक देखा था कि वो शेर के पिंजड़े में चार्ली चैपलिन घुस जाते हैं और फिर शेर सोया हुआ रहता है ऐसे, ठीक है, उसका पूंछ वो छूते हैं, बहुत मज़ा आता है और बहुत हंसी आता है, और शेर फिर जग भी जाता है, वो फिर भागने की कोशिश करता है, ऐसा कुछ वीडियो था, तो हंसी आता है हमें, दैट इज़ ह्यूमर. अब हिटलर जो इसके खिलाफ होता था गोली मारता है, क्रूअल, क्रूएल्टी, तो क्रूअल से क्या बना, क्रूएल्टी नाउन, ठीक है। क्रूएल्टी को हम फील कर सकते हैं किसी के रूड बिहेवियर से। काइंडनेस, ये सारे क्या हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब आपके लिए गेम है यहाँ ब्रेन टीजर, ठीक है, जिसको आप खेलना पसंद करते हैं। तो वाइज से बना है क्या, विजडम, ठीक है, वैसे ही एंगर, इनोसेंस, ठीक है, प्राउड से प्राइड, ऐसे यहाँ पे ब्रेव से ब्रेविटी, यहाँ पे हम बना लेंगे। जैसे देखो यहाँ पे वाइज है ना, तो वाइज से हमने क्या बनाया, ये वाइज से विजडम बन जाता है, विजडम, वाइजनेस नहीं बनेगा, ठीक है, क्या बनेगा, विजडम।
अब ये सिंसियर से सिंसेरिटी, लेजी से लेजीनेस, एंग्री से एंगर, इनोसेंट से इनोसेंस, ये टी हट जाता है इनोसेंस, ब्रेव से ब्रेविटी, प्राउड से प्राइड, प्राउड से प्राइड बन जाता है, ठीक है। ऑनेस्ट से ऑनेस्टी, ऐसे बन जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। डिक्शनरी सफारी में हम चलें और ज़रा वर्ड सीखें। सफारी यानी यात्रा यानी जर्नी। तो देखो यहाँ पे है क्या है, क्लस्ट्रोफोबिया, यानी क्लस्ट्रोफोबिया, फोबिया वर्ड का मतलब होता है डर, फोबिया मतलब फियर। अब फियर ये क्लोज स्पेस से फियर होगा तो क्लस्ट्रो, पायरो अगर, अगर ये आग से डर है तो पायरोफोबिया, फोबिया मीन्स डर, hydro water, Anglo English, xeno विदेशी चीज़ या विदेशी लोग, biblio means book, Bible biblio book है ना। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि fear of closed space, claustrophobia, anglophobia, pyrophobia, xenophobia, bibliophobia, hydrophobia, इसको याद कर लेंगे। ये टेस्ट में आपका आता ही आता है, यूनिट टेस्ट वन में तो मान के चलो कि आएगा ही आएगा। बहुत सारे स्कूल में इसको पूछते ही पूछते हैं यूनिट टेस्ट वन में, इसको याद कर लेना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। और ऐसे भी आप न्यू वर्ड सीख जाएंगे ना, वैसे भी याद रखना है। अब यहाँ देखो, I would be full of dash if I failed in English. अगर आप इंग्लिश में फेल हो जाएंगे क्या आप खुशी होंगे? क्या नहीं होंगे। क्या होंगे आप? दुख से भर जाएंगे। तो यहाँ दुख का इंग्लिश क्या है? शोरो। नीचे सजेशन भी दिया हुआ है, नीचे सजेशन भी दिया हुआ है, I will be full of दुख यानी sorrow if I fail in English. ऐसे ही आपको सारे फील करने हैं, मैं सारा नहीं करूँगा, नहीं तो फिर आप क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन ऐसा भी मैं क्रूअल नहीं हूँ, मेरे में क्रूएल्टी एब्स्ट्रैक्ट नाउन नहीं है, और है भी तो बहुत कम है जब आप इनडिसिप्लिन होंगे। तो यहाँ पे आंसर मैंने बता दिया है, लेकिन पहले आप कोशिश करो इसको आंसर को ढक के, नहीं बनेगा तो फिर देख लेना। अब इसके बाद है काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन। तो देखो वर्ड को पहले समझो, काउंट प्लस एबल है ना, काउंट प्लस एबल यानी गिनने लायक, गिनने योग्य। तो जिसको हम गिन पाएंगे उसको काउंटेबल में रखेंगे, जिसको अनकाउंटेबल यानी न गिनने लायक, जिसको हम नहीं गिन सकते, जिसको हम गिन नहीं सकते तो अनकाउंटेबल। जैसे टूथ, दांत गिन सकते हैं ना, इक्कीस बाईस बत्तीस कुछ भी है, yes, twenty one teeth, twenty teeth, thirty two गिन सकते हैं। बॉयज़ को गिन सकते हैं, काउंटेबल है ये। डिसिप्लिन को गिनते नहीं, एक डिसिप्लिन, अरे उसमें दो डिसिप्लिन है, तीन डिसिप्लिन, ऐसे नहीं गिनते हैं, तो इसको हम लोग रखते हैं अनकाउंटेबल में। सफरिंग, अगर भुगत रहे हैं, बुखार लगा, उसको गिनते नहीं है, तो इसको हम लोग रखते हैं अनकाउंटेबल में, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इंडिकेट भी कर दिया है, आप देख के बना लेना इसको। एक एग्जाम्पल भी है, पीटी, दया, क्या होगा किसी पे हम दया करते हैं, कहीं आप जा रहे हैं, आप देख लिए आपने एक एक डॉग है वो घायल हो गया है, तो उस इंजर्ड डॉग को देख के आप क्या करेंगे, दया आएगी आपको, तो आप उस दया को गिन नहीं सकते हैं ना, फीलिंग से वो। फायर को भी नहीं गिन सकते। तो यहाँ पे जानबूझ के मैंने यहाँ पे गलत करके रखा था, ठीक है। यहाँ पे पीटी के जगह पे क्या आएगा, कोई काउंटेबल आएगा। देखिए क्या गिन सकते हैं, नोटबुक, तो यहाँ पे हम पीटी को हटा देंगे, पीटी इधर ही आएगा क्योंकि अनकाउंटेबल है, यहाँ पे क्या आएगा, नोटबुक, या और भी दूसरे जिसको हम गिन सकते हैं क्योंकि ये काउंटेबल है और ये अनकाउंटेबल है, हम नहीं गिन सकते, जैसे कि लव नहीं गिन सकते, ठीक है। तो ऐसे इसके बाद है it shifted to first page, let me go back. हमारा इंटीजर हो गया, एंग्लो एंग्लो एंड अदर फोबियाज हो गए। यस, यहाँ थे हम लोग ना, yes right. Now you see, यहाँ से मैं पेन ले लूँ। <clears throat> इंटेलिजेंट से बना है इंटेलिजेंस, काइंड से हमने बनाया नेस लगा के नाउन काइंडनेस, क्रूअल से टी वाई लगा के I T Y लगा के नाउन बनता है, पॉपुलर से पॉपुलरिटी और टी हटा दिया इसमें और ए एन सी या ई एन सी से नाउन बनता है, तो हमने बना लिया एब्स्ट्रैक्ट नाउन, आप भी बना लेंगे यहाँ पे। फिर है यहाँ फाइव सेंस ऑर्गन्स है, मस्टी, फॉल या एरोमेटिक, सुगंधित या खराब गंध महसूस होता है, किससे रिलेटेड है, या स्मेल से। सावर, बीटर, स्वीट ये क्या है, टेस्ट से रिलेटेड है। स्मूथ, फ्लैट, मॉइस्ट क्या है, ये टच से रिलेटेड है। हम, चैटर, विस्पर किससे रिलेटेड है, हियरिंग से रिलेटेड है। प्रेटी, अट्रैक्टिव एंड ब्यूटीफुल किससे रिलेटेड है, साइट से रिलेटेड है। तो इसको आप आराम से कर लेंगे, कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट में ज़रूर पूछेंगे। Thank you, keep watching, I will give you other solutions also. I hope you have enjoyed it. Ask me for.